Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bharat की सीमाओं पर चीन की बुरी नज़र तो काफ़ी समय से थी। दोनों की सेनाओं के बीच झड़प की खबरें भी आती रही हैं, लेकिन 15 जून की रात भारतीय सेना का एक अफसर और दो जवान चीनी सैनिकों के साथ हिंसक झड़प में शहीद हो गए। नमस्कार, मैं हूँ अंशिका सारडा और पूरे 45 साल बाद इस तरह की कोई घटना हुई है। लेकिन हाल ही में ये भी पता चला है कि नुकसान काफ़ी बड़ा है। सिर्फ़ तीन ही नहीं, बल्कि भारत के 20 जवान इस झड़प में मारे जा चुके हैं। वहीं चीन के भी तियालीस सैनिकों को नुकसान पहुँचा है। इसके बाद से ही दोनों देशों के बीच तनाव चरम पर पहुँच गया है। क्या है ये पूरा मामला, आइए जानते हैं। मंगलवार को एक आधिकारिक बयान में ये जानकारी दी गई कि गलवान घाटी में सोमवार की रात को डी एस्केलेशन की प्रक्रिया के दौरान भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई। बताया जा रहा है कि चीनी सैनिकों ने पत्थरबाजी की और कंटीले डंडों से भारतीय सैनिकों पर हमला कर दिया। इस पूरी झड़प में चीन की ओर से भी ये कहा जा रहा है कि उनके जवानों को भी नुकसान पहुँचा है। भारत और चीन के बीच में 45 साल के बाद ये हिंसक झड़प हुई है। आपको ये बता दें कि साल 1975 में अरुणाचल प्रदेश के तुलुंगला में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच झड़प हुई थी। चीनी सैनिकों ने असम राइफल की पेट्रोलिंग पार्टी पर घात लगाकर हमला किया था, जिसमें भारत के चार जवान शहीद हो गए थे। मीडिया रिपोर्ट्स में ग्लोबल टाइम्स के हवाले से बताया गया है कि दोनों देशों के बीच हुई हिंसक झड़प में चीन के भी पाँच सैनिक मारे गए हैं और 11 जवान बुरी तरह से घायल हो गए हैं। हालाँकि ग्लोबल टाइम्स ने खुद इसकी पुष्टि नहीं की है। मगर इसके संपादक और चीनी पत्रकार हू शिजिन ने मंगलवार यानी कि 16 जून को एक ट्वीट करके कहा कि जहाँ तक उन्हें पता है, उसके आधार पर गलवान घाटी में हुई झड़प में चीनी सैनिक भी मारे गए हैं। हालाँकि उन्होंने मृतकों की संख्या नहीं बताई। हू शिजिन ने ट्वीट में आगे कहा कि वे भारतीय पक्ष को बताना चाहते हैं कि अभिमानी मत बनो और चीन के संयम को कमज़ोर होने की भूल ना समझना। दूसरी तरफ़ कांग्रेस ने लद्दाख की गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ हिंसक टकराव में भारतीय सेना के एक अधिकारी और दो जवानों के शहीद होने की घटना पर कहा है कि ये अस्वीकार्य है। पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने ट्वीट करके कहा कि ये हैरान करने वाला है और अविश्वसनीय और अस्वीकार्य है। क्या रक्षा मंत्री इसकी पुष्टि करेंगे? गलवान घाटी इलाके में चीन और भारत के बीच तनाव बढ़ रहा है। ये तो सब जानते हैं कि भारत एक शांतिप्रिय देश है और वो कभी भी इस तरह की हरकत सामने से नहीं करता है। लेकिन शायद भारत की इस शांतिप्रिय नीति का ही फ़ायदा चीन उठा रहा है और तभी वो ये हिमाकत कर रहा है। अब देखना ये है कि भारत का अगला कदम क्या होता है। बहरहाल, इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और बने रहें हमारे साथ।